सभी का मंगल और नमस्कार। ज्ञान चर्चा में आज, क्योंकि मैंने बताया ना इससे पहले मैं लगातार वीडियो चार पांच बन रही हैं, जो कि क्या कहते हैं छोटी छोटी बातों को मैंने आज क्लब करके एक साथ ही बोलूँ, लेकिन अगर मैं एक साथ बोलूँगा तो बहुत बड़ी बड़ी वीडियो बन जाएगी। थोड़ा थोड़ा मेरे भाव ये है कि हमें किस चीज़ में कितना दिल दिमाग रखना चाहिए, बस इस चीज़ पे है ज्ञान चर्चा में। कुंडलिनी जागरण के बारे में भी मैंने बोला, अभी थोड़ा सा आपको बताया। और इसी प्रकार से मानसिक शक्तिशाली मानसिक तरंगें, हम अपनी मानसिक तरंगों को क्या कहते हैं बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बनाने के लिए चेष्टा करते हैं, उसके लिए कुंडलिनी जागरण में चलना चाहते हैं। देखिए साधारण योगा से तो कुछ नहीं होना, वो शरीर के लिए होता है, ठीक है ना। रही बात क्या कहते हैं कुछ प्राणायाम आदि, थोड़ी ध्यान की प्रक्रिया आदि, वो भी हमारे मानसिक शांति प्रदान करने के लिए होता है। लेकिन हमारा एक चीज़ है, आहार विहार आपका ठीक है, हमारा ठीक है आहार विहार, हमारे विचार ठीक हैं, हमारे क्या कहते हैं विचारों में कहीं से भी खुदगर्जी नहीं है, कहीं से भी लोलुपता लोभा लोभीपन नहीं है, ठीक है, स्वार्थीपना नहीं है। मतलब जो कहते हैं ना विशेष, देखिए थोड़ा अपने काम में तो बढ़िया, लेकिन ऐसा नहीं कि अपने काम में अपने मुद्दे में हम इतने माहिर हो जाएं या इतने ज़्यादा लीन हो जाएं कि दूसरे को भी साइड बाय कर दें। हम कहते हैं ना अपनी सुविधा का ध्यान रखना, दूसरे का रखना। कुल मिला के हमारा जीवन एक अच्छे ढंग से, एक मनुष्य को जैसे होना चाहिए उस ढंग से चल रहा है। अपने काम से काम रखें, वैसे हम संतुष्ट स्वभाव के। इतनी खूबियां भी जो है वो एक संत के अंदर होती हैं, जो और वो इसको बोलते हैं गृहस्थ में संत प्रवृत्ति, इतना बहुत जरूरी है। उस पर फिर परमात्मा जब कृपा करता है, कोई दिव्य आत्मा परमहंस पे कृपा करते हैं, तो उसका कहना है क्या, तो आपकी इस प्रयास के द्वारा मानसिक तरंगे भी जो होती हैं भगवान के प्रति आपकी ज्यों ज्यों लय बढ़ती जाएगी, या यूं कहो आपकी आस्था जितनी बढ़ती जाएगी, आपकी सोच में और कुछ भी नहीं आ रहा। आप संसारिक बातें ज़्यादा नहीं सोचते, ठीक है, आप ऑफिशियल काम करते हैं, आप बिजनेसमैन हैं, आप सब कुछ है, आप एक बड़े अच्छे ढंग से कर रहे हैं। और जितना जब बहुत ज़्यादा तनाव तो क्या थोड़ा भी तनाव नहीं रखते हैं, उस जगह पे आपकी मानसिक तरंगें फिर अपने आप ही कहीं ना कहीं जो सबकॉन्शियस माइंड है, अवचेतन मन जो है, मस्तिष्क जो वो फिर धीरे धीरे जागृत होने लगता है। आपका स्वभाव, आपका और किसी से ज़्यादा किसी से ज़्यादा मिलना जुलना नहीं, तो नेगेटिविटी किसी के आपके साथ है नहीं। आपका अपना जब तक पर सारी चीज़ें एक ना इतनी छोटी छोटी चीज़ें ना क्लब होके जैसे ना अणु परमाणु वो पॉजिटिव इस ढंग से बन जाते हैं, वो ही बहुत सशक्त हो जाते हैं, जिससे आपकी मानसिक तरंगें भी क्या कहते हैं एकदम सशक्त होने लगती हैं। हाँ, इसमें एक चीज़ जरूर फायदेमंद है, बहुत ज़बरदस्त लाभ है, वो आपको करना पड़ेगा ब्रह्म मुहूर्त में। मैं फिर कहने जा रहा हूँ, हम गृहस्थियों के लिए ब्रह्म मुहूर्त तीन से पाँच का समय होता है, इसमें कोई शक नहीं है, ये बात फिर मान के चलिए। वैसे कहते हैं चार बजे से, लेकिन चार बजे व्यक्ति उठेगा भी, थोड़ा बहुत क्या कहते हैं मलमूत्र भी करेगा, अपना नित्य कर्म भी करेगा, वो आधी घंटे उसमें लग जाते है। इससे अच्छा तो ये कि आप तीन बजे उठे ना, अपना करके अगर आप साढ़े तीन बजे बैठ जाते हैं तो साढ़े तीन से पाँच, साढ़े पाँच तक ले लीजिए मैक्सिमम। ये जो समय होता है ये इतना गजब का होता है, इसलिए मैं तीन से पाँच ही बोल रहा हूँ, लेकिन आधे घंटे और बढ़ा लें।
मैं कहता हूँ इसके अंदर आप आराम से शांत भाव से बैठकर केवल और केवल अपना जाप करिए, ठीक है ना। या कोई भगवान जी की, हमारे यहाँ तो साधन बहुत बता रखे हैं, भगवान जी की मूर्ति को एक टक देखते रहिए, ठीक है ना, अपना जैसा भी है, बस उसमें कोई चमत्कार हो जाए हो जाए, आपकी मानसिक तरंगे वैसे ही तेज होने लगेंगी। हमारे यहाँ सर्वोच्च मंत्र गायत्री मंत्र को बता रखा है, सर्वोच्च मंत्र यज्ञ में भी गायत्री मंत्र यज्ञ सर्व सर्वश्रेष्ठ माना जाता है, ठीक है ना। तो गायत्री मंत्र अगर आता हो या ओम का उच्चारण आप लगातार करते हैं, गायत्री मंत्र अगर आपको आता है, ये दो मंत्र तो हैं, बाकी तो फिर मंत्र बहुत सारे हैं, सभी अच्छे हैं, सभी उच्च उच्च कोटि के श्रेणी है, लेकिन कहते हैं ना मंत्रों में भी मंत्र राज, यंत्रों में यंत्र राज श्री यंत्र, ठीक है ना। इसी तरह से तो आप क्या कहते हैं गायत्री मंत्र का खूब जाप करिए, खूब जाप करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा, बढ़िया रहेगा। या जो भी आपको मंत्र अच्छा लगता है वो फिर वाली बात, चाहे आप राम राम करें, कृष्णा कृष्णा करें, जो भी आप जिस ढंग से मानते हैं, जो भी कुछ, वो पवित्र वेला जो होती है उसमें वास्तव में सिद्ध महापुरुषों का क्या कहते हैं एक वो होता है, एक प्रभाव पड़ता है। उस समय की जो कॉस्मिक रेज होती है बड़ी गजब की होती है, वो अचानक ही आपके अंदर कहीं जागृत हो जाए तो आपकी बोली हुई बात जो है ना एकदम सटीक जाएगी, आपकी सोची हुई बात भी क्या कहते हैं पूर्ण होने लगेगी, आपकी आंखों के अंदर से बहुत निर्मलता बहेगी, आ, लोग आपसे मिलकर आनंदित होंगे। ये सारी चीज़ें ये सब ऑटोमेटिक होता है। लेकिन इसके लिए सबसे बड़ी बात है आपके मन में कपट नहीं होना चाहिए, खुदगर्जी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी स्वार्थीपना नहीं होना चाहिए, लोभीपना नहीं होना चाहिए। मैं सच कह रहा हूँ, जिस लोभ से, जिस खुदगर्जी से, जिस कपट से, जिस क्या कहते हैं आपके किसी भी नेगेटिविटी से दूसरे का मन को आहत पहुंचती हो, ठेस पहुंचता हो, जड़ चेतन सजीव निर्जीव, उस चीज़ से आपको दूर रहना है। बस इस चीज़ पे आप गौर कर लीजिए। आप फिर क्या क्या कहते हैं योगासन कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं उससे इतना फर्क नहीं पड़ता। आप क्या कहते हैं ध्यान की अवस्था में जा रहे हैं नहीं जा रहे उससे फर्क नहीं पड़ता। आपके विचारों से ही आपकी जो अंत अवचेतन मन की जो तरंग है वो पुष्ट होती है, और नहीं तो डाउनफॉल वो अपनी चुपचाप शांत रहती है। ये बात तो पक्की, ये तो मेरे साथ भी है। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, बहुत सर्वश्रेष्ठ शक्तिशाली कहीं से नहीं हुआ, ना ऐसा कोई मेरे मन में है, ना कभी आई, ये तो आज मैं बता रहा लेकिन इतना मुझे आभास हो गया कि जितना भी है उतनी भगवान ने, देवी माँ ने, गुरुदेव नीम करोली बाबा जी कृपा ने मेरे पे कर रखी है। दिव्यात्मा परमहंसों की कृपा बहुत है। तो इस कारण से क्या रहता है कि आपके भाव और भाव से ही आपकी अवचेतन मन की शक्ति शक्तिशाली होना, अवचेतन मन तो है ही शक्तिशाली, मतलब उसकी तरंगे और ज़्यादा पुष्ट होकर आपको उसका फल मिलना, ये सारा ऑटोमेटिकली है।
बस मैं इतना ही कहूँगा, मैं इसमें ज़्यादा और तो क्या बोलूँ मैं। ठीक है, ये सब अनायास होते हैं, अपने आप होते हैं, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त, ब्रह्म मुहूर्त बहुत ज़रूरी है, ये मेरी बात नोट कर लीजिए। और आप किसी प्रकार का कोई खटकर्म करने की ज़रूरत नहीं है, कोई और कोई तंत्र मंत्र करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। मतलब मैं अच्छी भाषा बोला हूँ कि भी और कोई तंत्र में हम जाएं, कोई मंत्र में जाएं, कोई यंत्र में जाएं, कुछ ज़रूरत नहीं, साधारण, केवल साधारण से बात बताई आपको मैंने। मंगल कामना, नमस्कार।